हाई अब्रिवन वैंस अगें वेक्वमेट टुमाय चैनल तो आज टा वीडियो अगें होने वाला है एक मीशो हौल आज मैंने मीशो से पिक किया है आप लोग की रिट्वेस्ट पे मैट्सी ड्रेस लहेंगा एंड साड़ी एंड आज टा रानुशन डेफिनेटली आपको बह से नाए जुड़ा है तो मीशो इंडियार नंबर वन रिसेलिंग आप यहां से आप घर बैठे पैसे नमाने स्टार्ट कर सकते हैं जीरो इन्वैस्मेंट पे खुद के लिए भी शॉपिंग कर सकते हैं और जितने भी आउट्फिट शेयर कोड आपको डिस्रिप्शन वाट साथ की साथ स्क्रीन पे प्राइस मेंशन करती जाओंगी मीशो प्राइस और रिसेलिंग प्राइस और पचेस करना चाहते हैं तो फटा पुर से मुझ से कॉंटेक्ट कर लीजिए इंस्टार्म पी इंस्टार्म कर लिंक डिस्रिप्शन वाट्स में है यहां पर क्लिप देन मैंने कुछ स्टार्ट किया है तो आप लोगों को पसंद आ रहा है वो चीज मुझे सबसे ज़्या अच्छी लगी तो सबसे पहले जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वह है एक लहंगा है जब मैंने इसे देखा मुझे समर्स की अर्गॉर्डिंग परफेट लहंगा ल मीशों पर देखा तो इसके रीव्यू काफी जदा अच्छे थे एंड मुझे भी परस्वली बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा था क्योंकि इसको जो कलर है फ्लावर प्रिंट है वह बहुत ही ज़्यादा खुब सूरत है साथ की साथ प्राइस मैं में मेंशन करती जाओंग काफी लाइट रहेगा काफी लाइट रहेगा एंड दूसर चीज़ इसमें फ्लेयर काफी अच्छ देखने को मिल जाएगा जो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वेस्ट से वेस्ट इसमें आपको में अप्टू 42 से अप्टू 44 जो कि आपके एक्सर डबल एक्सर साइज में पूरे पर आपको इस तरीकी का फ्लोरल प्रिंट देखने को मिल जाएगा जो कि पहनते हैं ना समर्स में जब इतना फ्रेश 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 फील होता है परस जब भी दूसरा विट वही आपको देखता है तो बहुत अच्छा रगता है लाइट वेट है तो उस लगाने की जरुवत पड़ेगी फ्लेयर है तीन मीटर का और यहां पर नीचे की साइड इनो ने इस तरीके से गोटे के डिटेलिंग भी की हुई है पूरा लाइट आपको फ्लोरल प्रिंट में देखने को मिल जाएगा जो कि काफी अच्छा है कलर बहुत ज़्यादा खू पूरा इनो ने 80-90 cm को टफेटा सिल्का पिंक ब्लाउस दिया हुआ है प्लेन ब्लाउस है जो कि आप स्टिच करवा सकते हो जैसे भी आप चाओ तो इस तरीके का आपको ब्लाउस देखने को मिलेगा और पूरा दुपट्टा भी बहुत ही प्यारा सा इस तरीके का सवा-दो-मीटर क्वा पटटा है चोडाईब को अप देख सते हो वो अच्छी है तो यह जो first लेहा मैंने यहां से पिक है तो मैं चाहिए को किया निशा को ट्रय हूँ यह है मैंने इसको देख लाता मिंत्रा पे लेकिन जब मैंने इसको मिंत्रा पे देख लेकिन जब मेक्सी ट्रैस को मिल जाएगी जो कि काफी ज्यादा अच्छी है लुक अट इस बिल्कुल सिंपल है यह आपको पॉंचे स्टायल में देखने को मिलेगी उपर की साइड आपको ऑफ शोल्डर देखने को मिल जाएगी एंड यहां पर इनोने इलास्टिक लगवाया हुआ है यह जो फैब्रीक है जो जो फैब्रीक है और पूरे पर इनोने गो में तो बहुत ही अच्छी सी ट्रैस है लाइट वेट है समर्स के परफेक्ट है प्लस वर्थ इत है तो डेफिनेटली बाय कर सकते हूं इसमें जो मैंने साइज परचेस किया है वह है स्मॉल इसमें आपको मीशों पर सारे साइज मिल जाएंगी आप अपने अपने साइज च मैं यहां से फिकिया है अब जो नेक्स मैंने फिकिया है वह भी है एत लहंगा और ये एक रेफिली का है एंटु मैं चाती थी इसकी कोई भी वहाड़ा रेव्यू नहीं थे मिल लेकिन मैं चाती ही परचेस करके देखो निकलता कैसा है प्वालिटी कैसी है तो अभी आपके बहुती सुन्दर सा लेंगा है यह है इस्ट्रा फ्रेंट बहुती कॉलर्फुल सा डिजाइन लेंगा है और मुझे बतलब पिट में देखने तो बहुत ज्यादा फूबसूरत लग रहा था लेकिन पता नहीं था एग्जक जब मिलेगा और रियल में उससे ज्यादा फूबस मुझे रियल में लग रहा है और हाइली रिक्रमेंड करते हूं लेंगे को डैफिनेटी बाय कर सकते हूं वेस्ट से स्टार्ट करते हैं वेस्ट आपको काफी अच्छी सी देखने को मिल जाएगी यहां पर आपको जरी के काम से फूल एंब्रॉइडरी की गई है और इसमें मुल्टी कर यूज किये रहे हैं जो कि काफी जादर खूबसूरत लग रहे हैं फुल ट्लिप आप साइड में देख लीजिए पहनने पर इस तरीके का लगेगा वेस्ट है अब तो 42 से अब तो 44 लैंध है 44 फ्लेयर है 3 मीटर तो काफी अच्छा लेंगा है बहुत ही जादा सॉफ्ट है समस्के कोड़िंग पॉफेक्ट है लाइट वेट है अब मैं आपको दिखाती हूँ इसका ब्लाउस तो इसके ब्लाउस के लिए इनोंने इस तरीके का इसमें फैब्रिक दिया हुआ है लोक एक दिस यह आपको पूरा एक मीटर का फैब्रिक देखने को मिल प्लेट भी प्लेट के लिए इस तरीके का दिया हुआ है तो अगर आप स्लिव्लाइस बनवाना चाहते हूँ लगा सकते हूँ इतना फैब्रिक दिया हुआ है जो कि आपके एकसर डबल एकसर साइस तक आराम से आजाएगा क्रलार कॉमिनेशन बहुत ब्यूटिफुल है सम तो आफ़ी ज्यादा अच्छा लगेगा तो highly recommend कर दियु आप परचेस कर सकते हो एंड मुझे उम्मीद नहीं थी इतना अच्छा लेंगा आईगा बिट्कास मुझे तो केवल स्ट्रॉल कर रहे थी मीशों पर अच्छा लगा और कोई सेलर के रिव्यू भी नहीं थे पर सेलर नहीं है में यह इसमें पर मैं देखना चाहिए थी कैसा आता है तो अच्छा अच्छा लेंगा और इस तरीके का आपको रहे नेट तरफ दुपत्टा देखने को मिल जाएगा कि the summer start और वही है मैट्सी ड्रेस लेकि आऊ तो मैट्सी ड्रेस में और भी ऑडर की हुई है जैसे आएगे आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही ब्यूटिफुल मैट्सी ड्रेस है प्लस अफ़रडेबल प्राइस में है तो इस तरही कि आपको यह वाली मैट्सी ड्रेस देख यहां पर देखोंगे बटन लगाए है यहां पर इस तरही की बटन देखने को मिल जाएंगे जो की फटनेबल है ओपन होते हैं इस तरही की आपको इसमें प्यारी सी स्लीव्स एंड़ फैब्रिक काफी अच्छा है ग्रैफ फैब्रिक है लेकिन समर्स के अक्वारी फ्लियर काफी अच्छा है मैटसी ड्रैस का फुल लेंध में है बिन्कुल सिंपल है किसी भी अक्वार्डिक परफेट रहेगी अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो इसमें मैंने साइस किया है वह है स्मॉल इसमें भी आपको सारे साइस मिल जाएंगे मीशो पर अपने परफेट लग रहे थी प्लस मैंने इसको मीशो पर देखा तो यह इसका प्रिंट बहुत ज़्यादा खुब सूरत था और समर्स में कॉटन साडिया बहुत ही अच्छी रहती है तो मैं चाहती कि आपके साथ शेयर करूं इससे पहले भी मैंने पूरा जो कॉटन साडिया है अपके साथ शेयर किया हुआ है अगर आते नहीं देखा है जाके चैक आप कर सकती हूं और एड़ी मेरे चाला पे प्लेइस्ट रिएक कर दी है मैंने मीशो की इसे लिक डिस्रिप्शन बड़ा आप जाके चैक आप करो तो इस तरीकी कि आपको यह वाली मल्ट्कलर में साड वह चीज आ रही थी मुझे तो इसलिए पर्चेस की मैंने और यह कॉटन मुल मुल फैबरिक में आपको देखने को मिल जाएगी जो की काफी ज़्यादा सॉफ फैबरिक है समर्स की अप्वार्डिंग यह इनो ने इसका ब्लाउस दिया है यह आपको ब्लैक और औरंज चुलर से इस तरीके का प्रिंट किया हुआ है इस तरीके का आपको यह वाला पार्ट मिलेगा फिर जब आप आचर लेते हो तो यह साड़ी आपको इतने करलर के कॉमिनेशन में मिल रही है मल्टी करलर में तो काफी ब्यूटिफू लगेगी औरंज ब्लाउस नीचे ब्रीन करलर फ आपको इस तरीकी के फ्लावर देखने को मिल जाएंगे आचल पर जो की काफी अच्छे लगड़े है और बहुत ही अच्छी सी स्टेटमेंट साड़ी लगी मुझे मीशो पर और हाइली हाइली रिक्रमेंड करती हूँ आप अपचे स्टर सकते हूँ लुक काफी जद अच् शियर कीजिए फैमली और फ्रेंड के साथ जिससे उनकी भी हैप हो सकके उन्हें भी रिसालिंक के बारे में पता चले एंड चैनल पे नहीं हो चैनल को सबस्क्राइब करके जाना पास में है बैल आइकन जरूर से जरूर डन कर दो जिससे फटा फट से आपको मेरी वीडियो